निमार का प्रसिद्ध लोक पर वो गंगोर सुम्वार को मुर्ध धराने के साथ शुरू हो गया। सुम्वार को शुद्धालों ने माता की बाड़ी में पहुच कर बास की टोकरियों में गेहु अर्पित किये। इन बास की टोक्रियों में गेहू की जवारे बोई जाते हैं, जो गंगोर तीच पर शुधालू आकर्शक रथो में विराजित कर अपने घरों पर ले जाएंगे। नायब तहसिलदार ने बताया कि शृधालू द्वारा जो गेहू दिये जाते हैं, उन्हें साफ कर टोक्रियों में बोया जाता है। इसके लिए मिट्टी और गोबर की खाद विशेश रूप से तयार खी जाती है। रोजाना सुबर शाम इन जुआरों को पानी का छिड़काओ करना पड़ता है। जिस कक्ष में माता के जुआरे बोय जाते हैं, वहां आना जाना वर्जित रहता है। गंगोर तीच पर ही ये कक्ष खोला जाता है। इस वर्ष दोस उसे अधिक टोक्रियों में जुआरे बोय गए हैं। मुठ धराई के साथ नगर में माता के गित गुणने लगे हैं। एकादर्शी से लेकर गंगोर तीच तक प्रतिदिन महिलाय माता की बाड़ी में जाकर माता की आराधना कर गित गाती हैं। गंगोर तीच पर माता को जब श्रधालूओं के घरों पर ले जाये जाता है, उसके बाद घरों पर माता की गित गाये जाते हैं। गीत के बाद प्रसाद के रूप में तमॉल धानी का वित्रन किया जाता है। धरमपूरी से सुनिल वासकले की रिपोर्ट